Hello, good morning and welcome back friends. आप देख रहे हैं Golden Era Education YouTube channel. आज के इस वीडियो में बात करेंगे 4 दिसंबर से रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट करंट अफेयर बनते हैं सारे इस लेसन में कंप्लीट करेंगे। साथ ही काफ़ी सारे एक्स्ट्रा फैक्ट भी यहाँ पे डिस्कस करेंगे। सो पूरे लेसन को ध्यान से और लास्ट तक आप जरूर देखिएगा। आफ्टर देन आप इसकी PDF डाउनलोड कर लीजिएगा, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जहां हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में इसकी PDF मिल जाएगी। पहली बार चैनल पर विजिट कर रहे हैं तो सब्सक्राइब प्लस उस साइड में बेल आइकन है नीचे इस तरह का, इसे भी आप प्रेस कर लीजिएगा, जिससे कि आने वाली सारी लेटेस्ट वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहेगी कंटिन्यू बिना मिस हुए। तो सबसे पहले बात करते हैं लास्ट वीडियो की क्विज की। तो देखिए क्वेश्चन था कल के क्विज का, निम्न में से किस बॉलीवुड अभिनेता को सयाजी रत्न पुरस्कार 2018 से सम्मानित किया गया है? तो आपका राइट आंसर था अमिताभ बच्चन जो है, इन्हीं को ये पुरस्कार दिया गया था रिसेंटली। चलिए अब बात करते हैं आज की करंट अफेयर की। पहला प्रश्न देखिए, 3 दिसंबर से भारत और अमेरिकी वायुसेना के बीच में कोप इंडिया 2018 नामक सैन्य अभ्यास कहाँ शुरू किया गया है? तो आपका राइट आंसर होगा पश्चिम बंगाल। देखिए काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न है, जो ये भारत और अमेरिका की जो वायुसेना है इन दोनों के बीच का एक सैन्य अभ्यास है जिसका नाम है कोप इंडिया 2018, इसका नाम है, ठीक है। और यहाँ पे जो आयोजन हुआ इसका इस बार वो कहाँ पे शुरू हुआ है? पश्चिम बंगाल में। देखिए जो पश्चिम बंगाल के अंदर जो भारतीय वायुसेना का जो एयरबेस है जिसका नाम है कलाईकुंडा एयरबेस, ठीक है, वहीं पे इसकी शुरुआत हुई है। ये 3 दिसंबर से और 14 दिसंबर तक जो है इसका आयोजन करवाया जाएगा। और इसके अंदर जो भारत की तरफ से जो पार्टिसिपेट किया है, जो एयरक्राफ्ट लड़ाकू विमान जिसमें मिराज नाम का जो लड़ाकू विमान है वो शामिल इसमें, और जगुआर नाम का जो लड़ाकू विमान है वो शामिल इसके अंदर, ठीक है। इसका जो उद्देश्य है वो यही है कि जो वायुसेना है दोनों देशों की, उनके बीच में आपसी सहयोग को बढ़ावा देने के लिए ही इस कॉप इंडिया इसका जो है एक्सरसाइज का आयोजन करवाया जाता है हर साल, ठीक है। चलिए बात करते हैं नेक्स्ट। फिर देखिए अगला प्रश्न है, हाल ही में निम्न में से किस देश ने ओपेक की सदस्यता छोड़ने की घोषणा कर दी है? तो आपका राइट आंसर होगा कतर। देखिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट प्रश्न है, तो यहाँ पे आपका राइट आंसर होगा कतर। और देखिए इसकी सदस्यता क्यों छोड़ने की घोषणा की है ये भी हम जानेंगे, लेकिन उससे पहले थोड़ा सा ओपेक के बारे में जान लेते हैं तो आपको सारी चीज़ें क्लियर हो जाएगी। तो देखिए ओपेक की मैं बात करता हूँ, इसका फुल फॉर्म होता है organisation of petroleum export countries, यानी कि जो कंट्री पेट्रोलियम का निर्यात करती है उन्हीं का एक संगठन है, ठीक है। अगर यहाँ पे बात करते हैं तो वर्तमान में इसके स-, 15 सदस्य देश हैं। देखिए अभी रिसेंटली अपडेट हुई है इसके अंदर, अभी 2-3 महीने पहले इसके अंदर कांगो नाम का जो कंट्री है, देश है, वो भी इसका सदस्य बन चुका है 2018 में, ठीक है। तो इसी के साथ वर्तमान में इसकी ओपेक की सदस्यता संख्या कितनी है? 15 है। काफ़ी बार पूछ लिया जाता है ये सदस्य संख्या ओपेक की, और यहाँ से काफ़ी बार क्वेश्चन बनते हैं ओपेक से। तो देखिए इसका हेडक्वार्टर आप ध्यान रख लीजिएगा, ओपेक का हेडक्वार्टर कहाँ है? वियना में है। जो वियना शहर है कौन से देश का है? ऑस्ट्रिया का है। ऑस्ट्रिया का जो शहर है वियना, वहीं पे इसका हेडक्वार्टर है ओपेक का, ठीक है।
चलिए अब यहाँ पे बात कर लेते हैं कि इसने छोड़ने की घोषणा क्यों की है। देखिए आपको पता हो यहाँ पे कि जो कतर है वो एक्चुअल में जो है, जो एलपीजी गैस है उसका विश्व में सबसे बड़ा निर्यातक देश है। तो यहाँ पे जो कतर का जो राष्ट्र मतलब कि राष्ट्रपति है उन्होंने घोषणा की है कि वो अब पेट्रोलियम की बजाय गैस पर फोकस करेंगे और इसी वजह से जो है यहाँ पे इन्होंने छोड़ने की ये निर्णय लिया है। तो यही वजह है, ये ध्यान रख लीजिएगा। उसके बाद में देखिए कतर की बात की है हमने, तो कतर की जो कैपिटल है वो है दोहा। दोहा कतर की कैपिटल है। आफ्टर यहाँ पे देखिए अगर बात करते हैं इसकी करेंसी की, तो इसकी करेंसी क्या है, रियाल। रियाल यहाँ की करेंसी है, ठीक है। ये दोनों चीज़ भी आप ध्यान रख लीजिएगा। तो सारी चीज़ें आपको क्लियर हो गई। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। देखिए 3 दिसंबर से भारत व अन्य किस देश के बीच आगरा एयरबेस पर सिन्यू मैत्री नामक सैन्य अभ्यास की शुरुआत हुई है? तो आपका राइट आंसर होगा ये हुई है जो जापान है इसके बीच में और भारत के बीच में। देखिए ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ये अभी लेटेस्ट अपडेट है, तो आपको बता दें कि ये पहला संस्करण इसका, यानी कि जो सिन्यू मैत्री अभ्यास है ये पहली बार आयोजित करवाया जा रहा है इस नाम से, ये भारत और जापान के बीच में, इसलिए थोड़ा इंपॉर्टेंट हो जाता है। और इसका जो आयोजन कहाँ किया गया है पहली बार, ये किया गया है जो आगरा का एयरबे आगरा एयरबेस है हमारी वायुसेना का, वहीं पे इसकी शुरुआत हुई है। ये चलेगा 3 दिसंबर को इसका शुरुआत हुई है और 7 दिसंबर तक तो जो है इसका आयोजन करवाया जाएगा आगरा के अंदर। चलिए यहाँ पे अगर बात करते हैं इसकी, जो मैंने जैसा कि बताया ये जो सैन्य अभ्यास है ये पहला संस्करण है इसका। और यहाँ पे जापान की बात की है तो जापान की जो राजधानी है वो है टोक्यो। टोक्यो जापान की कैपिटल है और यहाँ की करेंसी क्या है, जापानी येन। जापानी येन यहाँ की करेंसी है, ठीक है, इतना आप ध्यान रख लीजिएगा। और यहाँ पे देखिए इसका विषय और ध्यान रख लीजिएगा आप, जो ये सैन्य अभ्यास है इसका विषय इस बार का मानवीय सहायता और आपदा राहत। एक बार फिर से रिपीट कर रहा हूँ, मानवीय सहायता और आपदा राहत इस बार का इसका विषय है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए अपना, पहला भारत आसियान इनोटेक शिखर सम्मेलन 2018 कहाँ आयोजित किया गया है? आपका राइट आंसर होगा नई दिल्ली में। ये भारत आसियान इनोटेक शिखर सम्मेलन जो है आयोजित किया गया है और ये इसका पहला संस्करण यानी कि पहली बार इसका आयोजन करवाया गया है। इसका जो ऑर्गेनाइजेशन किया गया है, इसको आयोजन करवाया गया है, वो करवाया गया है जो भारतीय वाणिज्य एवं उद्योग महासंघ है उसी के द्वारा इसका आयोजन करवाया गया है। इसका उद्देश्य की अगर बात करते हैं तो भारत और आसियान देशों के बीच में तकनीकी प्रबंधन और व्यापार को बढ़ावा देने के लिए ही इसका आयोजन किया गया है। चलिए यहाँ पे देखिए आसियान की बात की है, जैसे कि मैंने यहाँ पे यहाँ से क्वेश्चन पूछ ले जाते हैं, तो वर्तमान में आसियान के सदस्य देश कितने हैं? ये हैं 10 सदस्य देश है, ठीक है, जो एशियाई सदस्य देशों का एक संगठन है आसियान जो है। और इसका जो हेडक्वार्टर है वो है जकार्ता में, जो कि इंडोनेशिया का शहर है। तो इतना सारे इस चीज़ें आप ध्यान रख लीजिएगा। उसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं अपना।
निम्नलिखित में से किसे नेट हेल्थ का नया महासचिव नियुक्त किया गया है? तो आपका राइट आंसर होगा सिद्धार्थ भट्टाचार्य को। देखिए जो सिद्धार्थ भट्टाचार्य है वो नेट हेल्थ के नए महासचिव चुने गए हैं। नेट हेल्थ क्या है मैं आपको बता दूं कि जो भारतीय एक तरीके की भारतीय संस्था या संघ है जो हमारे देश में आने वाले समय में जो स्वास्थ्य है उससे संबंधित नए नए मतलब कि वो करके इससे संबंधित जो नई नई चीज़ें डेवलप करके देश को रोग मुक्त बनाने के लिए ही ये कार्य करती है ये संस्था, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ पे देखिए बात करते हैं अगले प्रश्न की। भारत में मूडीज द्वारा जारी नवीनतम रिपोर्ट के अनुसार चालू वित्त वर्ष में भारत का वास्तविक सकल घरेलू उत्पाद यानी कि जीडीपी कितना रहने का अनुमान है? ये भी काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है। तो आपका राइट आंसर होगा 7.2 परसेंट। देखिए वर्तमान की बात कर रहे हैं, यहाँ पे दो तरीके से रिपोर्ट जारी की गई है। अगर यहाँ पे चालू वित्त वर्ष की बात करें तो चालू वित्त वर्ष के अनुसार मूडीज की रिपोर्ट में जो बताई गई है जीडीपी भारत की वो कितनी बताई गई है, 7.2 परसेंट बताई गई है। अगर बात करते हैं अगले वर्ष के लिए जो जीडीपी बताई गई है वो 7.4 परसेंट बताई गई है आगामी वित्त वर्ष के लिए। तो ये दोनों आप ध्यान रख लीजिएगा, प्रेजेंट के लिए 7.2 और आगामी वित्त वर्ष के लिए 7.4 परसेंट बताइए। चलिए बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। निम्नलिखित में से किस किसे बैंक ऑफ महाराष्ट्र का नया एमडी व CEO नियुक्त किया गया है? तो जो यहाँ पे BOM bank of Maharashtra है इसका नया CEO और एमडी किसे चुना गया है? ये चुना गया है एस एस राजीव को चुना गया है, जो कि इससे पहले जो इंडियन बैंक है उसके भी निदेशक रह चुके हैं, ये आप ध्यान रख लीजिएगा। चलिए बीओबी की अगर मैं बात करता हूँ तो इसका हेडक्वार्टर पुणे के अंदर है और इसकी स्थापना हुई थी बीओबी की 1935 के अंदर इसकी स्थापना हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए, निम्नलिखित में से कौन अंतर्राष्ट्रीय शूटिंग खेल संघ यानी कि आईएसएसएफ के उपाध्यक्ष के उपाध्यक्ष बनने वाले पहले भारतीय बन गए हैं? तो देखिए आईएसएसएफ के उपाध्यक्ष बनने वाले पहले भारतीय कौन बन गए हैं? तो आपका राइट आंसर होगा रानेंद्र सिंह। रानेंद्र सिंह जो है ये पहले भारतीय बन चुके हैं जो अंतर्राष्ट्रीय शूटिंग खेल संघ है इसके उपाध्यक्ष बनने वाले। यहाँ पे ये ध्यान रख लीजिएगा। और अगर यहाँ पे देखिए बात करते हैं इनका कार्यकाल, तो इनका कार्यकाल चार साल तक रहेगा, यानी कि चार वर्ष के लिए इनको ये चुना गया है और ये पहले भारतीय इस पद पर चुने जाने वाले। इनका अगर संबंध बात करते हैं, इनका संबंध किस खेल से, ये भी आप ध्यान रख सकते हैं। ये पूर्व ट्रैप शूटर रह चुके हैं भारत के, ये आप ध्यान रख लीजिएगा, ठीक है। आईएसएसएफ की मैंने बात की है तो इसका जो हेडक्वार्टर आप याद रख सकते हैं, जर्मनी में आईएसएसएफ का हेडक्वार्टर है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, देखिए निम्न में से किसने पुणे इंटरनेशनल मैराथन 2018 में जीत प्राप्त की है? तो आपका राइट आंसर होगा अटलाविम डेडेबे डेबेबे, ठीक है। जो अटलाविम डेबेबे है ये इन्होंने ये मैराथन जीती है जो कि हाल ही में पुणे इंटरनेशनल मैराथन के नाम से पुणे में आयोजित करवाई गई है, ठीक है। और ये इसका तैंतीसवां संस्करण था, ठीक है।
और ये देखिए जो कहाँ की जो रनर है तो आपको ध्यान रखना है, ये है इथोपिया की। इथोपिया की ये रनर है जिन्होंने ये जो रन, जो मैराथन है ये जीती है, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ पे देखिए, हाल ही में किस देश ने अंतर्राष्ट्रीय दिव्यांग, हाल ही में किस दिन को अंतर्राष्ट्रीय दिव्यांग दिवस मनाया गया है? तो आपका राइट आंसर होगा ये मनाया गया है तीन दिसंबर को विश्व में अंतर्राष्ट्रीय दिव्यांग दिवस यानी कि वर्ल्ड डिसेबिलिटी डे मनाया गया है, ये आप ध्यान रख लीजिएगा। अगर बात करते हैं इसकी शुरुआत की थी जो यूनाइटेड नेशन है उसी के द्वारा इसकी मनाने की शुरुआत की थी उन्नीस सौ बानवे से, ठीक है, उन्नीस सौ बानवे से इसकी शुरुआत की थी, तब से ये मनाया जाता है हर साल। नेक्स्ट यहाँ पे देखिए इसके उद्देश्य की अगर मैं बात करता हूँ तो इसका उद्देश्य मनाने की यही है, जो विकलांग लोग हैं उनको सशक्त बनाने के लिए ही, उनको प्रेरित करने के लिए ही इसका आयोजन करवाया जाता है। अब बात करते हैं देखिए आज की जो क्विज है आपके लिए, इसका आंसर लिखना आपको नीचे कमेंट बॉक्स में। तो देखिए क्वेश्चन आज का, हाल ही में जारी इंडिया स्किल रिपोर्ट 2019 के अनुसार रोजगार देने के मामले में कौन सा राज्य सबसे आगे है? जो भी आपका राइट आंसर है लिखना है नीचे कमेंट बॉक्स में। सो गाइस ये थी आज की करंट अफेयर। आई होप आज की वीडियो जरूर आपको पसंद आई होगी। किसी भी क्वेश्चन से रिलेटेड कुछ डाउट है तो लिखना है नीचे कमेंट बॉक्स में। वीडियो पसंद आई है तो लाइक शेयर जरूर कीजिएगा। आज के इस लेसन में इतना ही। Thank you so much for watching us. धन्यवाद।